आखिर कब रिलीज होने जा रही है सलमान खान की kabhi eid kabhi diwali? आखिर सलमान के घर को किसने बताया अय्याशी का अड्डा? हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं Bollygrad Studioz, मैं हूं सोनिका जाल। दोस्तों, बॉलीवुड स्टार की सोशल मीडिया पर तगड़ी फैन फॉलोइंग होती है, उन्हें करोड़ों लोग फॉलो करते हैं, उनकी तस्वीरों को लाइक करते हैं, शेयर करते हैं। लेकिन सोशल मीडिया पर कई बार उन्हें ट्रोल भी होना पड़ता है क्योंकि ट्रोलर्स की भारी भरकम मात्रा है। कई बार तो सेलेब्स कुछ ना भी करे तो भी ट्रोल हो जाते हैं। ऐसे में अरबाज खान लेकर आए हैं अपना एक popular talk show Pinch season two. दरअसल अरबाज अपने टॉक शो पिंच के दूसरे सीजन पिंच टू को लेकर वापस आ रहे हैं। इस शो का प्रोमो रिलीज हो गया है जो कि काफ़ी मज़ेदार है। प्रोमो में इंडस्ट्री के कई बड़े सितारे नजर आ रहे हैं जिसमें सलमान खान, कियारा आडवाणी, आयुष्मान खुराना, राजकुमार राव, टाइगर श्रॉफ, अनन्या पांडे और फरहान जैसे कलाकार मौजूद है। वहीं प्रोमो में देखा जा सकता है कि सभी सेलेब्स ट्रोलर्स के कमेंट पढ़े और ये कितना अमेजिंग होगा जब इतने सारे ट्रोलर्स के कमेंट्स पढ़े जाएंगे और हमें पता चलेगा कि सेलेब्स को जब इतना भला बुरा कहा जाता है तो आखिर उनके रिएक्शंस क्या आते हैं। आपको बता दें, किसी ने अनन्या पांडे को फेक पांडे कहा तो टाइगर श्रॉफ को कहा कि जैकी श्रॉफ के बेटे ही नहीं लगते। वहीं फराह खान को तो नेपोटिज्म के लिए ट्रोल कर डाला। ऐसे में सभी सेलेब्स एक एक करके कमेंट पढ़ते हैं और उसका मज़ेदार जवाब देते हैं। प्रोमो की शुरुआत सलमान खान से ही होती है। सलमान खान एक ट्रोल का कमेंट पढ़ते हैं कि जनता का भगवान मत बनो, तो इस पर सलमान खान जवाब देते हैं सही बात है, एक ही भगवान है और वो मैं नहीं हूँ। इसके बाद जब दूसरे कमेंट की बारी आती है तो सलमान खान कहते हैं इन्होंने मेरे पोस्ट में ऐसा क्या देख लिया कि हमारा घर उन्हें अय्याशी का अड्डा लग रहा है। तो सलमान खान काफ़ी हैरान रह गए एक ट्रोलर के इस कमेंट पे। तो दोस्तों, काफ़ी मज़ेदार होने वाला है ये शो और काफ़ी मज़ा आने वाला है जब एक एक करके ऐसे कमेंट्स पढ़े जाएंगे। वहीं अनन्या ने कहा कि मुझे स्ट्रगलिंग दीदी क्यों कहा जाता है। आपको याद हो अनन्या पांडे का वो पोस्ट बहुत ज़्यादा वायरल हुआ था जिसमें वो कह रही थी कि हमें बहुत स्ट्रगल करना पड़ता है, सबका अपना अपना स्ट्रगल होता है। तो यानी अनन्या को भी इससे प्रॉब्लम है कि उन्हें स्ट्रगलिंग दीदी कहा जाता है। तो दोस्तों, आपको बता दूं ये शो बहुत कमाल का होने वाला है। सलमान की फिल्म kabhi eid kabhi diwali की बात करें तो जल्दी से रिलीज किए जाने का प्लान है। इसमें उनके साथ Pooja Hegde नजर आने वाली है। हिंदू मुस्लिम की कहानी को लेकर ये पूरी स्टोरी आगे बढ़ाई जाएगी। आप कितना वेट कर रहे हैं इस फिल्म का और इस शो का, नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और इसी तरह के दूसरे अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब करिएगा हमारे चैनल Bollygrad Studioz को।